अम्रित काल का ये पहला बजेट विक्सीद भारत के विराट संकल को पूरा करने के लिए एक मजबूत नीव का निर्मान करेगा ये बजेट वन्चितों को वरियता देता है ये बजेट आज की एस्पिरेशनल सुसाइटी गाउं गरीब किसान मद्यमवर सभी के सपनों को पूरा करेगा मैं वित्नमंत्री निर्मला जी और उनकी टीम को इस अईतियासिक बजेट के लिए बधाई देता हूँ साथियों परंपरागर्त रूप से अपने हाथ से औजारों और टूल्स से कड़ी महनत कर कुछ न कुछ सुरुजन करने वाले करोडों विश्वकर्मा इस देश के निर्माता है लोहार, सुनार, कुमार, सुथार, मुर्तिकार, कारिगार, मृत्री, अंगिनित लोगों की बहुत बहुत लंबी लिष्ट है इन सभी विश्वकर्माओं की महनत और सुजन को देश इस बजेट में पहली बाद अनेक पोद्साहन योजना लेकर के आया है ऐसे लोगों के लिए ट्रेनिंग, टेक्नलोजी, क्रेडिट और मार्केट सपोर्ट की व्यवस्था की गई है पी-एम विश्वकर्मा काउशल सम्मान यानि पी-एम विकास करोडों विश्वकर्माओं के जीवन में बहुत बड़ा बड़लाव लाएगा साथियों, शहरी महलाओं से लेकर गाउं में रहने वाईली महलाएं हो कारोवार, लोजगार में वस्त महलाएं हो या गरकाम में वस्त महलाएं हो उनके जीवन को आसान बनाने के लिए बीते वर्षों में सरकार ने अनेक विद कदम उठाए है जल जीवन मिशन हो, जुला योजना हो, पी-एम आवास योजना हो ऐसे अनेक कदम इन सब को बहुत बड़ी ताकत के साथ आगे बढ़ाया जाएगा उसके साथ साथ महलाएं सेल फेल गुरूप एक बहुत बड़ा सामर्तवान छेत्र आज भारत में बहुत बड़ी जगा अपने हाफ एकवार कर चुका है उनको अगर थोड़ा से बल मिल जाए तो मिरे कल कर सकते हैं और इसलिए विमेन सेल फेल गुरूप उनके सर्वांगिन की विकास के लिए नई पहल इस बजेट में एक नया आयाम जोड़ेगी महलाओं के लिए एक विशेश बचत योजना भी शुरू की जा रही है और जन्दन एकाउन के बाद ये विशेश बचत योजना सामान ने परिवार की गुरूइने माताओं बेहनों को बहुत बड़ी ताकत देने वाली है ये बजेट सहकारिता को ग्रामीन अर्थिववस्ता के विकास की दूरी बनाएगा सरकार ने कोपरेटिव सेक्टर में दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना बनाई है स्टोरेज के परिसिटी बजेट में नए प्राइमरी कोपरेटिवस बनाने के लिए एक महत्वकांची योजना का भी एलान हुआ है इससे खेती के साथ साथ दूद और मचली उत्पादन के खेतर का विस्तार होगा किसानों और शुपालकों और मचारों को अपने उत्पाद की बहतर कीमत मिलेगी साथ योग अब हमें डिजिटल पेमेंट्स की सबलता को एग्रिकल्चर सेक्टर में दोहराना है इसलिए इस बजेट में हम डिजिटल एग्रिकल्चर इंट्रास्ट सेक्टर के एक बहुत बड़ी योजना लेकर आए हैं आध दुनिया इंट्रनेस्टनन मिलेट इयर मना रही है भारण में मिलेट के अनेक प्रकार है अनेक नाम है आध जब मिलेट गर गर में पहुंच रहा है पूरी दुनिया में पप्लर हो रहा है तो उसका सर्वादिक लाव भारत के छोटे किसानों के नसीब में है और इसलिए अवर्षक है और नए तरीके उसको आगे ले जाए जाए इसकी एक नई पहचान विशेश पहचान अवर्षक है इसलिए अब इस सुपर फूर को स्री अन्न की नई पहचान दी गई है को दी गई प्राफ्रिता से देश के छोटे किसानों हमारे आधिवादी भाईवें जो किसानी करते हैं उनको आर्थिक संबल मिलेगा और देश वाचियों को एक स्वस्त जीवन मिलेगा साथियों ये बजेट सस्टेनेबल फूचर के लिए ग्रीन ग्रोथ, ग्रीन एकोनोमी, ग्रीन एनरजी, ग्रीन इंफ्रासेक्टर और ग्रीन जॉब्स को एक अभूत पूर्व विस्तार देगा बजेट में हमने टेक्नोलोजी और न्यू इकोनोमी पर बहुत अधिक बल दिया है एस्पिरेशनल भारत, आज, रोड, रेल, मेट्रो, पॉर्ट, वोटरवेज, हर खेत्र में आदूनिक इंफ्रासेक्टर चाहता है नेक्स जनरेशन इंफ्रासेक्टर चाहिए दो हजार की चौदा की तुलना में इंफ्रासेक्टर में निवेश पर चार सो परसंड से जानदा के वृद्धी की गई है इस बार इंफ्रासेक्टर पर दस लाग करोड रुप्य का अबुत्परव इंवेस्टमेंट भारत के विकास को नई उर्जा और तेज गति देगा कि निवेश युवाओं के लिए रोजगार के नए आउसर परदा करेगा एक बहुत बड़ी आबादी को आएके नए आउसर उप्लब्द कराएगा इस बजेट में इस अब बिजनेस के साथ साथ हमारे उद्योगों के लिए क्रेडिट सपोर्ट और रिफॉर्म्स के अभियान को आगे बढाया गया है MSM के लिए दो लाग करोब रुप्य के अतिरित रण की गारंटी की व्यवस्था की गई है अब प्रिजम्टिव टैस्क की लिमिट बढ़ने से MSM को ग्रोग करने में मदद मिलेगी बड़ी कंपनिया द्वारा MSM इसको समय पर पेमेंट मिले इसके लिए नई व्यवस्था बनाई यही है ताथियों बहुत तेगी से बदलते भारत में मद्यमबर्ग विकास हो या व्यवस्था हो साहस हो या संकल्प लेने का सामर्थ हो जीवन के हरक्षेत्र में आज भारत का मद्यमबर्ग एक प्रभुख धारा बना हुआ है संब्रूद और विक्सित भारत के सपनों को पूरा करने के लिए मद्यमबर्ग एक बहुत बड़ी ताकत है जैसे भारत की युवा शक्ति ये भारत का विशे सामर्थ है वैसे ही बढ़ता हुआ भारत का मद्यमबर्ग भी एक बहुत बड़ी शक्ति है मद्यमबर्ग को ससकता बनाने के लिए हमारी सरकार ने बीते वर्षों में अने को निर्ने लिए और इज ओफ लिविंग को सुनिश्चित किया है हमने टैक्स रेट को कम किया है साथ ही प्रोसेस को सिंप्लिफाइड ट्रांस्परेंट और फास्ट किया है हमेशा मद्यमबर के साथ खड़ी रहने वाली हमारी सरकार ने मद्यमबर को टैक्स में बड़ी राहत दी है इस सर्वस पर्ची और विक्सित भार्ट के निर्मार को गती देने वाले बजेट के लिए मैं फिर एक बाद निर्मला जी और उनकी पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूँ और देश वासियों को भी बहुत बधाई के साथ साथ मैं आवान करता हूँ आईए अब नया बजेट आपके सामने है नए संकल को लेकर के चल पड़े 2047 में समरुद्ध भारत समर्थ भारत हर प्रकार से संपन्द भारत हम बना के रहेंगे आईए इस यात्रा को हम आगे बढ़ाएं बहुत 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 दन्यवाद